जय हिंद। आज से स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग BHDAE 182 के लिए क्लासेस को। आज पहली क्लास है। पहली क्लास में हम लोग पहली इकाई, इकाई नंबर 1 को देखेंगे। इसमें कहा जाता है हिंदी भाषा का विकास, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, वो भी सरल भाषा में। इसमें जैसे कुछ टॉपिक्स दिए गए हैं, भाषा का अर्थ और परिभाषा, भाषा का स्वरूप, प्रकृति, विविध रूप, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे डिटेल से। ठीक है, सबसे पहला हम लोग देखते हैं कि भाषा का अर्थ क्या होता है, इसकी परिभाषा क्या होती है, ये जानना आपके लिए बेहद जरूरी है। ठीक है, Unit 1 ये सबका बेस होता है और इसको जानना बेहद जरूरी है। ठीक है, जैसे कहा जाता है 1.2 में कि भाषा का अर्थ और परिभाषा क्या होता है। देखिए, भाषा का अर्थ जो है और भाषा का परिभाषा जो है ना, अभी अभी तक जो है ना, कोई भी विद्वान जो है ना ऐसी नहीं कह पाया कि नहीं यही है भाषा का परिभाषा, यही है अर्थ है। भाषा के बहुत सारे परिभाषाएं हैं, बहुत सारे अर्थ हैं। हम लोग सिंपल तरीके से कई एग्जाम्पल के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। जैसे कि कहा जाता है भाषा जो है ना हमारे लिए एक प्रकार का प्राकृतिक देन है, जो कहता है ना गॉड गिफ्टेड है, एक प्रकार की भाषाएं ऐसी चीज़ें हैं। ठीक है, और भाषा का अर्थ यही होता है, जैसे कि आप कोई भी चीज़ें किसी, किसी एक व्यक्ति है, जैसे ए कोई व्यक्ति है, कोई बी व्यक्ति से जो है ना, ए जो है बी से कुछ मांगता है, ठीक है, और बी ये ए जो है ना ऐसी चीज़ें मांगता है जो बी के पास है और समझ भी सकता है। ठीक है, जैसे कि मैं मान के चलो आप ए हो, आप सभी जो भी देख रहे हो स्टूडेंट्स वो सभी ए हो और मैं बी हूँ। ठीक है, आप सभी मुझे कई दिनों से कई बार मैसेजेज किए हो कि सर BHDAE 182 के लिए क्लासेस लाइए। ठीक है, और मैं बी जो हूँ आज आप सबों के लिए इसका क्लासेस को स्टार्ट कर दिया। कहीं ना कहीं मैंने आपकी बातों को, अपनी भाषा, आपकी भाषा को मैंने समझा और आपने जो भी भाषा बोली वो मुझे समझ आया और आपकी मांगों को मैंने पूरा किया। ये सभी जो प्रक्रिया किसके माध्यम से हुआ, भाषा के माध्यम से हुआ। ठीक है, यदि इसी, इसी तरह से अगर आप सही तरीके से नहीं बोल पाते कि सर इस सब्जेक्ट की भाषा मतलब इस सब्जेक्ट की क्लासेस लाइए, तो मैं नहीं समझ पाता, नहीं समझ पाता तो आपकी मांगे को पूरी नहीं कर पाता। ठीक है, तो ये प्रकार की भाषाएं हैं, भाषा जो ये संप्रेषण है, आप किस तरह से बातें कर रहे हो, किस तरह से मांगे कर रही हो, उसके बाद मतलब, मतलब समझाने का किस तरह से प्रयास कर रहे हो, वो ताकि समझ, सामने वाला समझ सके। और एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ, जैसे मैं आप सबको शिक्षा दे रहा हूँ, ठीक है, अगर इसी में मैं अच्छी तरीके से नहीं समझा पाऊँ, जैसे ये भाषा का अर्थ क्या होता है इसके बारे में मैं सही तरीके से आपको बता ही ना पाऊँ, आप मेरे वीडियोज को नहीं देखोगे। ठीक है, कहीं ना कहीं मैं समझा पा रहा हूँ, आप समझ पा रहे हो, इसके लिए आप देख रहे हो। ठीक है, तो ये भी एक प्रकार का भाषा है, इस भाषा का अर्थ इस तरह से भी समझ सकते हैं। यानी कि कहा जाता है आपके रीति रिवाज, जैसे होता ना अलग अलग देशों में अलग अलग परिभाषा, परि, मतलब कि भाषाएं हैं। ठीक है, अंग्रेजों में इंग्लिश बोले जाते हैं, कई तरह में फ्रेंच बोले जाते हैं, कई तरह के भोजपुरी बोले जाते हैं, अपना देश में भी कई तरह के हिंदी बोले जाते हैं। ठीक है, अलग अलग प्रकार की भाषाएं हैं। ठीक है, तो ये सभी भाषाएं हैं।
आप मान के चलो अभी हिंदी सब्जेक्ट है, आप सभी इंडियन हैं, हम सभी इंडियन हैं, तो यहाँ हिंदी भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, तो हिंदी एक प्रकार का भाषा है, ठीक है। अगर इसी में कोई विदेशी ऐसा देश का व्यक्ति आ जाए, हमारे वीडियो में कमेंट कर दें कि सर मुझे, मतलब एक एग्जांपल ले रहा हूँ कि इस सब्जेक्ट की क्लास दीजिए, हालांकि वो नहीं बोलेगा क्योंकि वो IGNOU का नहीं होगा, या तो ये बस ऐसे व्यूज के लिए आ गया, ऐसे देखने के लिए वीडियो आ गया। ऐसे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं जिसको मैं नहीं समझ पाता हूँ, अलग अलग तरीके से लिखते हैं, तो उसकी मैं समझ ही नहीं पाता हूँ, उसको ना ही रिप्लाई दे पाता हूँ, ना ही उसकी मांगे को पूरा कर पाता हूँ। तो ये प्रकार की ये भाषाएँ हैं, ठीक है, समझ गए भाषा। और भाषा की परिभाषा जो है ना, अभी तक कोई भी विद्वान ये सिक्योर नहीं हुआ है कि नहीं भाषा की यही परिभाषा है। इसमें कई प्रकार के कई विद्वानों ने यहाँ पे कई विद्वानों की चर्चा की गई है, उसमें एक दो के बारे में आपको डिटेल से वहाँ डाल देना है। एग्जाम्पल में अगर पूछा जाए तो इस प्रकार का आपको प्रयोग करना है। जैसे कहा जाता है हेनरी स्वीट, हेनरी स्वीट ने क्या कहा था, धनात्मक शब्दों द्वारा विचारों के प्रकटीकरण को भाषा कहा है, ठीक है। और उसी तरह बाबूराम सक्सेना ने, ये सभी जो विद्वान हैं, आप कुछ विद्वानों के नाम आपको जरूर याद रखना है और इसकी जो ने क्या क्या कहा है भाषा के परिभाषा के रूप में, तो उसको देखना और उसको लिखना बेहद जरूरी है। इस तरह से आपको अंक प्राप्त होंगे। उसके बाद कहा जाता है बाबूराम सक्सेना के जो इन्होंने कहा था, जिस ध्वनि चिन्हों द्वारा मनुष्य परस्पर विचार विनिमय करता है उसके समष्टि के रूप को भाषा कहते हैं। जैसे कहा जाता है, जैसे मैंने अभी बताया था कि ऐसे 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 कई व्यक्ति हैं जो बोल नहीं पाते हैं, वो इशारा करते हैं, चिन्ह करते हैं, लिख के करते हैं, किसी भी प्रकार का वो सामने वालों को समझाते हैं कि मुझे ये दो वो दो, एक प्रकार का ये भी भाषाएं हैं, ठीक है। उसके बाद अगला कहा जाता है जैसे यहाँ बंद्रे बेंद्रे बेंद्रे का कहता है भाषा मनुष्यों के बीच संचार व्यवहार के माध्यम के एक रूप में प्रतीक होता है। इन परिभाषाओं से भाषा की ध्वनि में साथ जोड़ा गया है और उनमें भाषा का एक महत्वपूर्ण माध्यम के रूप में माना गया है। तो वही है रीति रिवाज, जैसे कि आपके कल्चर कैसे हैं। इसमें आपके बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी बोलते हैं कि ये कैसे लैंग्वेज हिंदी ही बोल रहे हैं, हिंदी में भी बहुत प्रकार की भाषाएं बोली जाती है। जैसे कि आपके आप में से बहुत से बोलते होंगे कि बिहारी जो अलग तरीके से हिंदी बोलते हैं, और यूपी वाले अलग तरीके से बोलते हैं, दिल्ली वाले अलग से बोलते हैं, पंजाबी अलग से बोलते हैं। वही एक प्रकार का आपके रीति रिवाज जिस तरह से माहौल में रहेंगे उस तरह से भाषाएं आप बोलेंगे, ठीक है। चलिए तो अगला कहता है ब्लॉक एवं ट्रेगर की परिभाषा काफ़ी सीमा तक सार्थक और अधिक मान्य मानी गई है। इस सभी में जैसे हेनरी स्वीट हो गया, बाबूराम सक्सेना हो गया, बेंद्रे हो गया, इन तमाम विद्वानों के माध्यम तुलना में जो ब्लॉक और ट्रेगर की परिभाषा जो है सबसे मान्य माना गया है, ठीक है। इनके अनुसार भाषा यादृच्छिक ध्वनि प्रतीकों की व्यवस्था है जिसके द्वारा समाज अपने विचार का आदान प्रदान करता है। इस परिभाषा में ब्लॉक एवं ट्रेगर ने ध्वनि प्रतीक, उनकी यादृच्छिकता, उनकी व्यवस्था और समाज जैसे चार पक्षों का उल्लेख किया है, यानी कि ध्वनि के माध्यम से, ठीक है। आप देखे होंगे दूरदर्शन में कोई भी व्यक्ति जो ना आप सिर्फ इशारा के माध्यम से बताता है कोई भी शब्द है, तो एक प्रकार का ध्वनि, ध्वनि के माध्यम से अगर मान के चलो कोई देख नहीं पाता है, सुन सकता है, सुनने के माध्यम से भी तो आता है ध्वनि। और ऐसे कई प्रकार की ध्वनि हैं, जैसे कि आप मान के चलो मौसम के बारे में अगर आ, कोई भी ऐसे एग्जांपल ले लो जो ध्वनि के माध्यम से ही वैज्ञानिक समझ पाता कि नहीं ऐसा होने को है, ऐसा है, ऐसी सूची सूचक है। जैसे कि कहा जाता है आप जो आ, आपके कोई कांटेक्ट में अगर कोई जो नाविक हो, जो जहाज चाला चालक होते हैं, पानी में जो जहाज चलती है वो चा, उसके चालक होंगे, उसकी लैंग्वेज अलग तरीके से होते हैं, मशीनी लैंग्वेज होते हैं, यो यो करते हैं, ठीक है, तो वो अलग तरीके से भाषाएं होती है वो, ताकि जो वो कोड वाले भाषा होती है। ध्वनि का प्रतीक भी एक प्रकार का भाषा माना गया है, ये ब्लॉक और ट्रेगर के माध्यम से कहा गया है, ठीक है, समझ गए। ये रहा आपका परिभाषा भाषा का माध्यम। ओके, उसके बाद अगला कहा जाता है भाषा का स्वरूप और प्रकृति। भाषा का स्वरूप और प्रकृति को चर्चा करते हैं। इसमें देखिए क्या कहा जाता है, भाषा भाषा को यादृच्छिक ध्वनि प्रतीकों का व्यवस्था माना गया है। सेम उसी तरह से भाषाएं दी गई है जो समाज में आपस में विचार विनिमय के लिए प्रयुक्त होती हैं। जैसे भी मैंने एग्जाम्पल दिया था, आप ऐसी बातें बोलेंगे जिससे कि सामने वाले समझ सके। आप मान के चलो एक समूह है, समूह बन गया, ठीक है, समूह तो बन गया, अगर उसमें से किसी की बातें किसी को समझ में ही ना आए तो वो किस तरह का समूह है, कितना देर तक टिकेगा, ज़्यादा से ज़्यादा दो मिनट, पाँच मिनट, दस मिनट, अपने आप सब चुप हो जाएगा, यार कुछ समझ ही नहीं पा रहा मेरी भावनाओं को, मेरी भावों को, तो वो समूह किस तरह काम का। तो ये एक प्रकार का भाषा है, तो ठीक है, तो ये है भाषा का स्वरूप और प्रकृति के बारे में, ठीक है, सेम उसी तरह से है। यहाँ पे हम लोग एग्जाम्पल के माध्यम से देख सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ कहा जाता है, जैसे देखिए आप भी इस तरह से जो है ना एग्जाम हॉल में डायग्राम जो है यूज कर सकते हो, इस तरह से आपको अंक प्राप्त होंगे, ठीक है। जैसे सांकेतिक वस्तु हो गया, और उसके बाद परिवेश हो गया, संकेतार्थ हो गया, प्रतीक हो गया, परिवेश हो गया, परिवेश हो गया, ठीक है। ये सभी जो है एक प्रकार का चिन्ह है कि किस तरह से संकेत कर रहे हैं, किस तरह से प्रतीक दे रहे हैं, ताकि सामने वाले समझ सके, ठीक है। और इसके किस तरह से परिवेश हो रहा है, यहाँ पे हम लोग देखते हैं। जैसे कहा जाता है प्रतीक से अभिप्राय है, जैसे यहाँ पे प्रतीक था, प्रतीक से अभिप्राय है, यहाँ पे देख सकते हो, प्रतीक से अभिप्राय जो है कहा जाता है कि ध्वनियों का सार्थक और स्वतंत्र समूह है, और प्रतीक के रूप में ग्रहित शब्दों का वाक्य की संकल्पना उन सभी वस्तुओं या भावों का सामान्यीकृत मानसिक यथार्थता होती है जो निर्दिष्ट वस्तुओं या भावों को अपने भीतर समेट लेती है, ठीक है। इसे भाषिक प्रतीक कहा जाता है। ये भाषिक, ये प्रतीक जो है एक प्रकार का भाषाएं हैं जो स्वतंत्र तरीके से, जो फ्रीडम तरीके से जो ना वो प्रतीक के माध्यम से कि जो है शब्द है, वाक्य है, इसकी संकल्पना करती है, ठीक है, ताकि वस्तुओं को और भावों को एक तरीके से सम्मानित तरीके से कर सके और सामने वालों को समझा सके प्रतीक के माध्यम से। कहता ना यार कोई चिन्ह दो, कोई प्रतीक दो ताकि मैं समझ पाऊँ। अगर कोई दूर में है, जैसे कि आप यहाँ पे हो और यहाँ लगभग लगभग 500 मीटर में दूरी है, 500 जो है मीटर दूर है कोई व्यक्ति, ठीक है। और यहाँ पे कहा जाता है कि जैसे कि यहाँ से जो है ना यहाँ तक आवाज़ नहीं सुनाई देता है, अगर इसको बुलाना हो तो कैसे करते हैं, हाथ के इशारे से ऐसे ऐसे करते हैं ना, याद है, जैसे कि चारों उंगली अपने अपने ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते हैं। तो ये प्रकार का ये जो प्रतीक होती है, ठीक है, वही एक प्रकार का प्रतीक माने गए हैं। ओके, तो इसी तरीके से उदाहरण के लिए सामने यथार्थ वस्तु पेड़ के रूप में उनके रूप, रूपाकार की संकल्पना मानव मस्तिष्क में बैठ गई है, ठीक है। तो ये प्रकार का प्रतीक के रूप में समझा गया है। ओके, तो जैसे मैंने बताया वही सब इसमें लिया लिया गया है और इसमें सिर्फ थोड़ा सा शब्दों को तोड़ तोड़ के बताया गया है, ठीक है। अश्व अंग्रेजी में हॉर्स, चीनी में मार्स, रूसी, जैसे आप देख सकते हो इसको समझना मतलब जो जरूरी नहीं है, ठीक है। जो मैं बता रहा हूँ उसको आप हूबहू लिख सकते हैं, जो समझाने का प्रयास किया उसको लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे संकेत करना, यहाँ पे अब कथ कथ्य हो गया, ये सब जो ना अभिव्यक्ति है, ठीक है। और जैसे अगला टॉपिक कहा जा रहा है भाषा के विविध रूप, ये इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको कई बार पूछे गए हैं कि भाषा के विविध रूपों की चर्चा कीजिए, तो भी इस तरह से आपको लिखना है। जैसे भौगोलिक हो गया, ऐतिहासिक हो गया, प्रयोगात्मक हो गया, प्रयोजनात्मक आदि, ये सभी भाषा के प्रकार विविध रूप हैं। और पहला हम लोग देखते हैं भौगोलिक या क्षेत्र के आधार पर, यानी कि किस तरह से भौगोलिक या क्षेत्र के आधार पर होता है। जैसे पहला है व्यक्ति बोली, ठीक है। व्यक्ति बोली में देखिए कहा जाता है कि भौगोलिक या क्षेत्र, आप सभी इसको सिंपल तरीके से समझ सकते हैं। जैसे समाज हो गया, क्षेत्र हो गया, जैसे कि आपके सोसाइटी में किस तरह से भाषा का प्रयोग करते हैं, क्षेत्र में, आपके राज्य में, आपके जिला में, आपके क्षेत्र में किस तरह से भाषा का प्रयोग करते हैं। जैसे मैंने एग्जांपल भी लिया था, बिहार, यूपी, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, केरल, ये सभी जो है अलग प्रकार के ये क्षेत्र में भाषाएं बोली जाती है। ये व्यक्ति बोली है, ये प्रत्यक्ष तरीके से दूरगामी प्रभाव पड़ता है इसका, ठीक है, प्रत्यक्ष एवं दूरगामी प्रभाव पड़ता है इस व्यक्ति बोली में। और इसमें एक विद्वान है जिसका नाम है हॉकेट। हॉकेट ने इसके बारे में कहा है कि किसी निश्चित समय पर व्यक्ति विशेष का समूचा वाक्य व्यवहार उसकी व्यक्ति बोली होती है, ठीक है। ये व्यक्ति बोली शाब्दिक और व्यवहारिक करण व्यक्तिपरता के कारण ही संभव होता है। ओके, उसके बाद अगला कहा जाता है स्थानीय बोली। बहुत सी व्यक्ति बहुत सी व्यक्ति जो न बोलियां मिलकर एक स्थानीय बोली बनती है, जिनमें ध्वनि, रूप, वाक्य एवं अर्थ के स्तर पर पारस्परिक बोधगम्यता होती है। यह किसी छोटे स्तर पर बोली जाती है। इनमें व्यक्ति बोलियां का समावेशी रूप होती है। जैसे कि अभी सोसाइटी के बारे में बताया था, स्थानीय, ठीक है। स्थानीय आपके एक गांव में हो, गांव में लगभग पाँच सौ पाँच सौ मतलब परिवार हैं, पाँच सौ परिवार देखेंगे आप, ऐसे भी कई समाज देखने को मिलेगा जहाँ पे हिंदी तो बोली जाती है भारत में, ठीक है, और इसके अलावा अलग-अलग समाज में, अलग-अलग सोसाइटी में जो है ना अलग-अलग तरीके से भाषाएं बोली जाती है। आप मान के चलो ये एक स्टेट है, ठीक है, मैं एक अच्छा से बताने का प्रयास कर रहा हूँ। ये एक राज्य है, राज्यों में अलग-अलग प्रकार के समाज हैं, ठीक है, ये थोड़ी-थोड़ी समाज हैं, और ये समाज में जो ना हालांकि राज्य एक है, मेन तो हिंदी है ही, इसके अलावा समाज में जैसे यहाँ पे अलग तरीके से भाषा बोलती है, यहाँ पे अलग, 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 ये स्थानीय भाषा है। अगर अगर यही व्यक्ति यहाँ पे आ जाए तो ये हिंदी बोलेंगे, ये राज्य भाषा बोलेंगे, और यही यहाँ जाए तो मतलब कि एक एक जगह से दूसरे जगह जाए तो ये स्थानीय भाषा बोलेंगे, मतलब राज्यों की भाषा बोलेंगे, जो ताकि वो समझ सके सामने वाले। तो I hope कि स्थानीय भाषा समझ चुकेंगे, ठीक है। वो आपस में जो बातें करते हैं, जहाँ वहाँ रहन सहन, जहाँ सब दिन उसका रहना होता है, उसकी भाषा अलग होती है, और बाहर निकलेंगे तो उसकी भाषा अगर अलग है तो वो अलग तरीके से भाषा बोलते हैं। और उपबोली, उपबोली होती है कि एकाधिक स्थानीय बोलियां मिलकर एक उपबोली बनती है, जैसे भोजपुरी की छपरिया, खखार, सहवारी, गोरखपुरी, नागपुरिया आदि अनेक उपबोलियां हैं। ये सब जो उपबोलियां बोले तो सह सहभागी मतलब कि मदद करने वाली भाषाएं जो मदद करती है, जैसे भोजपुरी में एग्जाम्पल दिया गया छपरिया, ठीक है, ये सभी जो उपबोली हैं। उसका बोली, बोली एक होता है कि डायरेक्टली जो उपबोली मिलकर, कई उपबोली मिलकर जो एक होती है वो बोली होती है। जैसे कहता कहता है कि प्रधानमंत्री, उप प्रधानमंत्री, मतलब कि प्रधानमंत्री सीनियर हुआ, उप प्रधानमंत्री जूनियर हुआ, उप प्रधानमंत्री, इसमें कहा जाता है उपबोली जो होती है वो मिलकर बोली का मतलब भाषा बनाती है, ठीक है। जैसे कि हो गया भोजपुरी हो गया, मैथिली हो गया, मगही हो गया, ये सभी जो है ना वर्ग बोली का भाग है। उसके बाद कहता था उपभाषा। उपभाषा वो तो पहले उपबोली था, अब उपभाषा आ गया। कुछ विद्वानों ने कुछ बोलियां के उपवर्ग को उपभाषा कहा है, जैसे बिहारी उपभाषा में भोजपुरी, मैथिली और मगही बोलियां का एक वर्ग है। मैंने एग्जाम्पल लिया था बिहार के माध्यम से, बिहार में भी अलग अलग भाषाएं बोली जाती है, भोजपुरी, मैथिली, मगही, ये सभी एक प्रकार का भाषा का जो वर्ग है, ठीक है। और उसी तरह से ये, लेकिन ये वर्गीकरण भागरण और गलत है, भावना गलत और गलत है, ठीक है। इसमें व्यापारीकरण, समानता और परस्पर बोधगम्यता को तो काफ़ी हद तक मिल सकती है, किंतु जातीय अस्मिता के कारण इनमें भिन्नताएं भी देखे को देखने को मिलती है। हिंदी को बिहारी, राजस्थानी आदि उपभाषाओं से अलग रखना सही नहीं है। इसमें कहा जाता है कि ये जो उपभाषा है, जैसे कि अपना भोजपुरी हो गया, मैथिली हो गया, मगही है, ये सभी बोली गलत है। क्यों? क्योंकि ये कहीं ना कहीं हमारी हिंदी को जो है ना, जो बिहार से वो अलग करती है, राजस्थानी से राजस्थान को अलग करती है, ठीक है। ये सभी जो है ना प्रकार का अलग रखना चाहिए, ठीक है। ये हमें हिंदी पे ज़्यादा ज़्यादा फोकस करना चाहिए, ओके। उसके बाद कहा जाता है भाषा, जैसे भाषा के बारे में बताया था मैंने, इसमें भाषा में आपका हिंदी हो गया, पूर्वी हिंदी हो गया, बिहारी, पहाड़ी, ये सभी हिंदी का है, ठीक है। अब देखिए, जैसे अभी हम लोग भौगोलिक और क्षेत्रीय आधार पर देखें, अब हम लोग देखेंगे प्रयोग के आधार पर। प्रयोग के आधार पर सामान्य बोलचाल की भाषा, जो language of common sense use होता है, उसकी भाषा को यूज करते हैं। किसी भी समाज में रोजमर्रा के रूप में प्रयुक्त होने वाली सामान्य भाषा होती है, जो रोजमर्रा जो रोज काम कर रहे हैं, जैसे समाज में ही या कहीं भी आप पढ़ाई कर रहे हो, जैसे हिंदी में मैं रेगुलर क्लासेस ला रहा हूँ, एक प्रकार का सामान्य बोलचाल की भाषा है, आप समझ रहे हो, ये सामान्य बातें हैं। आप किसी मित्रों से बात कर रहे हो, ये सामान्य भाषा है, ठीक है।
उसके साहित्यिक भाषा, यह भाषा का आदर्श रूप में जिसका प्रयोग साहित्य रचना, शिक्षा आदि में होता है। जैसे कहा था ना हिंदी साहित्य एक प्रकार का भाषा है, ये साहित्यिक भाषा है। ये जो हम लोग शिक्षा ग्रहण में प्रयोग करते हैं, जैसे आप बुक के लैंग्वेज में आपको समझने, देखिए मैं जो आपको समझा रहा हूँ इसको पढ़ के, इसको समझ, मैं खुद समझ के समझा रहा हूँ, ये भाषा हुआ, सामान्य बोलचाल की भाषा हुआ। और यदि आप सभी डायरेक्ट बुक से पढ़ते हैं और एग्जाम हॉल में जाते हैं, ये साहित्यिक भाषा के रूप में हुआ, इसमें आपको शिक्षा मिलती, थोड़ी सी बुक की लैंग्वेज मिलता, तो ये साहित्यिक भाषा हो गया। मैं इसको सिंपल तरीके से आपको समझा रहा हूँ, ये सामान्य बोलचाल की भाषा के रूप में मैं कन्वर्ट कर दे रहा हूँ, समझ चुके हैं। उसके अगला कहा जाता है व्यवसायिक भाषा, यानी कि ये बिजनेस के तरीके से जो होता है वो भाषा है। ये ये भाषा जो है व्यवसाय हो गया, व्यापार हो गया, प्रयुक्त में होने के लिए विशेष रूप धारण करती है। यह प्राय औपचारिक एवं अनौपचारिक और तकनीकी और अर्ध तकनीकी होती है। यह लिखित और मौखिक दोनों रूपों में प्रयुक्त होती है। इसकी व्यवसाय या व्यापार संबंधी अपनी विशेष शब्दावली का संरचना होती है। और कार्यालयी भाषा, ये जो ऑफिस की भाषा होती है, ऑफिस की लैंग्वेज होती है, ये कार्यालयी भाषाएं हो गए। और राजभाषा, ये सरकार और जनता के बीच में जो बोलचाल की भाषा होती है वो होती है राजभाषा, ठीक है। ये प्रतिनिष्ठ और मानक भी होती है। ये देश में बोले जाने वाली भाषा होती है, ठीक है। इसमें विषय अनुसार शब्दावली जैसे कि हो गया, इसमें प्रयोग हो गया, सरकारी मंत्रालय हो गया, कार्यालय हो गया, कंपनियां हो गया, नियमों के अनुसार जो होगी और जो समूह होगी, ये सभी संसद हो गया, जिसमें आपकी भाषाएं बोली जाएंगी, ओके। और राष्ट्रभाषा, जैसे कि राष्ट्रभाषा पूरे देश में जो बोले जाएंगे वो भाषाएं, राष्ट्र की प्रतिष्ठा प्रतिष्ठा का प्रतीक राष्ट्रभाषा होती है। जैसे अभी इसे हम लोग गौरवमानी मानते हैं, जैसे आप लोग हिंदी अभी हम लोग राष्ट्रभाषा के रूप में हम लोग मानते हैं, ठीक है। राष्ट्रीय ध्वज और राष्ट्रगान का, का होता है। वास्तव में राष्ट्रभाषा का संबंध राष्ट्रीय चेतना से होता है, ठीक है। ये सभी है जो गौरवमय हम लोग का इतिहास रहा हो उसके बारे में कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद अगला कहा जाता है गुप्त भाषा। गुप्त भाषा मतलब कि जो गुप्त हो चुका है। यह भाषा किसी विशेष वर्ग या समूह या संप्रदाय में प्रयुक्त होती है जिसे उस उसी वर्ग के लोग समझ सके। इसे वर्ग भाषा या चोर भाषा भी कहते हैं। इसकी सीमा भौगोलिक नहीं होती है। वस्तुतः यह भाषा सेना, डकैतों या चोर द्वारा प्रयुक्त होती है, ठीक है। और मृत भाषा, जिस भाषा का प्रयोग तो भूतकाल में जीवंत भाषा के रूप में होता रहा हो, जिसका विलुप्त साहित्य भंडार भी हो और उसका जिसका प्रयोग राजकाज में हुआ हो, मतलब जादू टोना, वर्तमान, ये सभी ऐसे। उसके बाद अगला है निर्माण के आधार पर। निर्माण के आधार पर सहज भाषा, सामान्य बोलचाल की भाषा है जिसका उद्भव प्राकृतिक और सहज रूप में हुआ, जैसे हिंदी, अंग्रेजी, जर्मन। और कृत्रिम भाषा, कृत्रिम भाषा जो है ना वो सार्वभौमिक रूप में लेकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो होती है वो दृष्टिकोण वैसी होती है, ठीक है। इसमें जो है दो उपभेद है। कहा जाता है सामान्य कृत्रिम भाषा जो है सामान्य बोलचाल में प्रयुक्त करने के लिए बनाई गई भाषा, जैसे कि एस्पेरेंतो भाषा, और गुप्त कृत्रिम भाषा किसी विशेष प्रयोजन के लिए बनाई गई भाषा सेना, दलालों, डाकटों आदि के लिए मानता है। और कहा जाता है मानकता के आधार पर, मानक या परिनिष्ठित भाषा जो व्याकरण सम्मत तथा प्रयोग सम्मत हो, ध्वनि, शब्द, वाक्य आदि में व्याकरण सम्मत होने के साथ साथ एकरूपता और लोक स्वीकृति हो, जैसे मुझे घर जाना है, मतलब कि ये पूरा सेंटेंस तरीके से, एक वाक्य तरीके से बोला जाने वाला भाषा जो है ये मानकता के आधार पर मानते हैं, ठीक है। और मानकेतर भाषा जो प्रयोग सम्मत हो, जिसमें लोक स्वीकृति हो, ये सभी मानकेतर भाषा हैं, ठीक है। और उस प्रकार्य के आधार पर संपूरक भाषा, निजी ज्ञान की वृद्धि के लिए द्वितीय भाषा प्रयोग करना सीखना, यह पुस्तकालय भाषा होती है जिसका सक्रिय प्रयोग नहीं है। तो ये सभी पूरक, संपूरक, सहायक भाषा हैं, ठीक है। तो ऐतिहासिक भाषा हो गया, प्राचीन भाषा जो मध्यकालीन भाषा जो प्राचीन में युक्त होते थे, ग्रीक, लैटिन, हिब्रू, और मध्यकालीन में हो गया आपका जो पाली, पा, प्राकृत, जैसे आप सभी इतिहास में भी पढ़ते होंगे कि कौन से शब्दों में कौन से भाषा में लिखी गई थी, प्राकृतिक, पाली, ये सभी जो विद्वानों में लिखे जाते थे, वही आधुनिक अभी हुआ हिंदी, मराठी, बंगला, अंग्रेजी, फ्रेंच, ये सभी हो गया आपके भाषा के प्रकार, ठीक है। तो ये सभी हैं, ऐसे आप हमें पढ़ सकते हैं, ओके। तो और उम्मीद करता हूँ ये सेशन जो है ना, आज के सेशन में बस इतना ही रहने देते हैं। और जो भी चैनल में पहली बार आए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और बहुत जल्द नेक्स्ट यूनिट भी हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, नेक्स्ट सेशन भी अपलोड करेंगे, आप सभी हमारे साथ जुड़े रहिए। और एक निवेदन है, जो भी चैनल में पहली बार आए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को जरूर हिट करें। सेशन अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिए, कमेंट करने से जो भी डाउट हो डाउट पूछिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।